हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? गाइस, आज हम आपको Faiz और उसके दोस्तों की खतना स्टोरी सुनाने जा रहे हैं। स्टोरी स्टार्ट करने से पहले आप सब मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए स्टोरी स्टार्ट करते हैं। Faiz के कज़न की जब खतना हो गई तो Faiz की अम्मी Faiz के अब्बू के पीछे पड़ गई कि नेक्स्ट समर्स वेकेशन में Faiz का खतना करवाना है। फिर Faiz के अब्बू भी मान गए। उसके बाद जो भी रिश्तेदार आते उनको Faiz की अम्मी बता देती कि अगली समर वेकेशन में Faiz की खतना करवानी है। एक दिन Faiz की अम्मी उसको नहला रही थी कि एकदम से शहर वाली खाला आ गई। आते ही सलाम किया और Faiz ने भी खाला को सलाम किया और थोड़ा थोड़ा शर्माया भी, ये सोचकर कि खाला उसको नंगा देखकर क्या सोचेंगी और अभी तक खतना भी नहीं हुआ है। अभी Faiz ये सब सोच ही रहा था कि उसकी खाला बोली, बाजी अभी तक इसकी खतना नहीं हुई है। तो Faiz की अम्मी बोली, नहीं, लेकिन अगले साल करवा लेंगे। फिर खाला बोली, स्किन पलट जाती है? तो Faiz की अम्मी बोली, नहीं। फिर खाला बोली, बाजी पलट कर देखा है? तो Faiz की अम्मी बोली, हाँ कई बार कोशिश की, पर Faiz कहता है कि स्किन दर्द कर रही है इसलिए छोड़ देती हूँ। अब तो खतना करवाना ही इसका सॉल्यूशन है, खतना के बाद सब ठीक हो जाएगा। फिर खाला ने Faiz की लुल्ली चेक किया तो स्किन का टिप पकड़कर देखी तो Faiz की अम्मी को बोली, ओहो इसको फाइमोसिस है। इस कंडीशन में लुल्ली की टिप बहुत तंग हो जा हो, होती है। इस हालत में डॉक्टर से ही खतना करवाना सही है। हजाम का हजाम पता नहीं कैसा खतना करे। फिर Faiz की अम्मी बोली, नहीं, सब बच्चों का खतना हजाम ने ही किया है और बिल्कुल ठीक किया है, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ है। तब खाला बोली, वो तो ठीक है, लेकिन फिर भी देख लो, डॉक्टर से करवाओगी तो Faiz को पता भी नहीं चलेगा और डॉक्टर इससे बातें करते करते इसकी लुल्ली काट देंगे। अपनी बहन यानी Faiz की खाला की बात सुनकर Faiz की अम्मी कुछ परेशान हो गई। फिर जब शाम को Faiz के अब्बू आए तो Faiz की अम्मी ने बताया कि उनकी बहन कह रही थी कि इसकी लुल्ली की स्किन बहुत तंग है, लगता है इसे फाइमोसिस है, और पूछ रही थी कि Faiz को सुसु करते टाइम कोई प्रॉब्लम तो नहीं होती है। तो मैंने कहा नहीं, बिल्कुल प्रॉपर पेशाब करता है, कभी कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है। और Faiz की खाला ये भी बोल रही थी इसकी खतना हॉस्पिटल से करवा लो, बिल्कुल भी दर्द नहीं होगा, यहाँ तक पता भी नहीं चलेगा।
फिर Faiz के अब्बू बोले, ये सब सुन, ये सब सुनकर Faiz के अब्बू बोले, नहीं नहीं, Faiz की खतना हजाम से ही करवाना है। Faiz के सभी बड़े भाई और कज़न की खतना हजाम ने की है, इसलिए इसका भी हजाम से ही होगा। उसके बाद Faiz के अब्बू बोले, डॉक्टर को भी लुल्ली काटनी है और हजाम को भी, तो क्या फ़र्क पड़ता है, दोनों सूरतों में कटनी ही है। Faiz के अब्बू फिर से उसकी अम्मी से बोले, क्या हजाम अच्छा अच्छा खतना नहीं करता है? और बच्चों की लुल्ली देखो, क्या खतना सही नहीं हुआ है? तब Faiz की अम्मी बोली, ये बात नहीं है, बेशक हजाम अच्छा खतना करता है, वो तो इसलिए कहा कि डॉक्टर से आराम से हो जाता है। तब Faiz के अब्बू बोले, घर में भी आराम से हो जाता है। फिर ऐसे ही दिन गुजरते गए, Faiz के भी जहन से निकल गया और मई का महीना शुरू हो गया। फिर एक दिन अचानक Faiz के दोस्त दोस्त Sunny आया और Sunny ने बोला कि Faiz, तुमको पता है घर में हम उसकी खतना की प्लानिंग चल रही है। तब Faiz ने कहा, नहीं, मुझे नहीं पता है। फिर Sunny ने कहा, मेरी अम्मी और तुम्हारी अम्मी बात कर रही थी कि समर वेकेशन शुरू हो गया है, अगले महीने खतना की तैयारी शुरू कर देते हैं और कल हम दोनों को अब्बू सॉरी कल हम दोनों के अब्बू हजाम के पास जाएंगे खतना की बात करने। Faiz Sunny से सारी बात Faiz Sunny से सारी बात सुनकर हैरान हो गया कि उसी की खतना की बात उसे पता नहीं चली। फिर अगले दिन Sunny ने बताया कि हजाम से बात हो गई है, अगले महीने में जो दूसरा जुम्मा आएगा उसी दिन तीनों का खतना हजाम करेगा। Faiz को डर लग रहा डर लगा और सोचने लगा कि जब अब थोड़े दिन रह गए हैं लुल्ली कटने में और जिन कज़न की खतना होते हुए देखा है अब वो सब उसकी खतना होते हुए देखेंगे और छोटे कज़न भी देखेंगे कि खतना कैसे होती है। Faiz ये सब बैठे बैठे सोच रहा था और Faiz की अम्मी ने तैयारियां शुरू कर दी थी। सूट लेना शुरू कर दिया था, एक हजाम और एक उसकी बीवी का सूट। सबके लिए बिरयानी का भी बोल दिया था जो हजाम को ही बनाना था। और Faiz के अम्मी अब्बू सब रिश्तेदारों के यहाँ जाकर Faiz की सुन्नत का इनविटेशन दे आए। खतना का प्रोग्राम ऐसे बना था कि पहले Sunny की, फिर Nomi की खतना करेगा हजाम, उसके बाद Faiz का खतना होगा। और हजाम ने पहले ही Faiz के अब्बू को बता दिया था कि बच्चे को सुबह सुबह नहला देना और लुल्ली अच्छे से साफ़ कर देना और नहलाने के बाद तेल नहीं लगाना। Faiz के अब्बू ने ये सारी बातें उसकी अम्मी को बता दिया था। तो Faiz की अम्मी सुबह सुबह उसको हैंड पंप पर ले गई और नंगा करके नंगा कर दिया।
Faiz को सब औरतें और उसके कज़न देख रहे थे और जो छोटे कज़न थे वो आपस में बात कर रहे थे कि आज Faiz भाई की खतना है। Faiz को शर्मा रही थी, पर क्या कर सकता था। उसकी अम्मी खाला उसे मल मल के नहला रही थी। नहलाने के बाद Faiz की अम्मी उसे रूम में ले गई और रूम में ले जाकर शर्ट पहना दिया, नीचे कुछ भी नहीं पहनाया। नीचे से Faiz नंगा ही था। इतने में Faiz के एक बड़े कज़न ने आकर बताया कि हजाम Sunny और Nomi के घर गया है। ये बोलकर Faiz का कज़न चला गया Sunny और Nomi का खतना देखने। फिर थोड़ी देर ही बाद Sunny की चीखने की आवाज़ आई, उई अम्मी। चीख चीख सुनकर Faiz समझ गया कि Sunny की लुली कट काट दी हजाम ने। और फिर थोड़ी देर बाद Nomi के रोने की आवाज़ आई, आई आह अम्मी। Nomi की आवाज़ सुनकर Faiz समझ गया कि Nomi की भी कट गई। फिर कुछ देर में Faiz का कज़न आया और बोला, अब हजाम यहाँ आ रहा है। और हजाम ने आते ही आंगन में अपने अपना सामान सेट किया और Faiz के अब्बू से बोला कि बोला ले आओ बच्चे को नंगा करके। तो Faiz के अब्बू बोले, सुबह से नंगा ही बैठाया है। फिर Faiz के अम्मी अब्बू ने कहा, बेटा डरना नहीं, कुछ नहीं होगा। तो Faiz ने अपने अम्मी अब्बू के सामने कहा, ठीक है, मैं नहीं डरता हूँ। पर अंदर से Faiz बहुत डर रहा था। उसके बाद Faiz के अब्बू, चाचा और फूफा उसे लेकर बाहर आंगन में गए और सब औरतें देख रही थी और बोल रही थी, देखो इतना बड़ा होने के बाद खतना करवा रहे हैं। फिर जब Faiz हजाम के सामने आया तो हजाम को सलाम किया। फिर हजाम ने Faiz को लकड़ी के छोटे स्टूल पर बैठने को बोला और Faiz बैठ गया। फिर हजाम ने Faiz का हाथ टांगों के नीचे से निकालकर चाचा और फूफा जी को पकड़ा दिया। Faiz के अब्बू उसके पास खड़े थे और Faiz से बोल बोले, हिम्मत से काम लो, कुछ नहीं होगा। फिर हजाम ने लुल्ली को हाथ से मस, मसला, फिर स्टील की तिल्ली निकाली, निकाल, निकाला और स्किन के आ, आगे पीछे करने, स्किन को आगे पीछे करने लगा और फिर स्किन को पकड़कर तिली स्किन के अंदर डाल दिया। तिली को स्किन के ऊपर टोपी पर रख कर घुमाने लगा और Faiz दर्द से चिल्लाने लगा। तब हजाम बोला, बस बेटा बस, अभी तो कुछ नहीं किया है। फिर दस मिनट सलाई घुमाने के बाद सलाई को टोपी के ऊपर एक जगह सेट करके स्किन को हाथ से खींचकर और लकड़ी का क्लिप खोलकर खींची हुई स्किन खींची हुई खाल पर लगा दिया। फिर थोड़ी थोड़ी और खाल खींचकर अस्त्रा चला दिया। हजाम ने लुल्ली पर और Faiz ने ज़ोर की चीख मारी, मेरी अम्मी, आ, मेरी अम्मी। तो हजाम बोला, बस बेटा, बस हो गया खतना। फिर Faiz के अब्बू बोले, हो गया बेटा खतना के टाइम। खतना के टाइम Faiz ने अपने अब्बू का हाथ कस कर पकड़ा हुआ था। फिर हजाम ने क्लिप खोला और स्किन टोपी के पीछे करने लगा। Faiz ने पहली बार लाल टोपी देखी, चिकनी चिकनी टोपी लग रही थी और पिंक टोपी देखकर Faiz को डर भी लग रहा था। फिर हजाम ने राख लगाकर पट्टी कर दी और कहा कि ले जाकर लेटा दो चारपाई पर। उसके बाद सब मेहमान Faiz के अब्बू को मुबारक दे रहे थे और Faiz चारपाई पर नंगा लेटा हुआ था और सब औरतें Faiz के इर्द गिर्द खड़ी थी और Faiz को पैसे भी दे रही थी। Faiz की आंखों में आंसू थे और Faiz की अम्मी उसके सर सर पे प्यार से हाथ फेर रही थी। तब खाला बोली, क्या फील हो रहा है जो रो रहे हो? तो Faiz बोला, ऐसा लग रहा है जैसे लुल्ली जल रही हो। तब खाला बोली, कुछ नहीं, थोड़ी देर ऐसा होगा फिर नॉर्मल हो जाएगा। फिर खतना के पंद्रह या बीस मिनट बाद Faiz को उसके पैर में खिंचावट फील हुआ तो उसने अपनी अम्मी को बताया। तब उसकी अम्मी उसका पैर दबाने लगी और Faiz को थोड़ा आराम मिला। उसके बाद सब लोग लोगों ने खाना खाया और खाना खाने के बाद सब खतना के बारे में ही कुछ ना कुछ बातें कर रहे थे। फिर हजाम ने Faiz के अब्बू को बोला, दो दिन इसको चलने मत देना, सूसू करवाना हो तो गोद में उठा कर करवा लेना, दो दिन बाद पट्टी बदलने आऊँगा। और Faiz के अब्बू बोले, ठीक है। फिर दोपहर जब दोपहर में Faiz के अब्बू उसे गोद में उठाकर पेशाब करवा रहे थे तब Faiz के सब कज़न देखकर बोल रहे थे, देखो Faiz भाई की लाल टोपी नज़र आ रही है। और शाम तक सब मेहमान अपने अपने घर चले गए। तो ये थी Faiz और उसके दोस्त Sunny और Nomi की खतना स्टोरी। आप सब कमेंट में ज़रूर बताइएगा आप सबको Faiz की स्टोरी कैसी लगी। स्टोरी अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर भी कीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको स्टोरी कैसी लगी। और अगर आप सब मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care guys, thank you.